अभी हम बात करेंगे एकुप्रेशर की एकुप्रेशर के माध्यम से हम चार पॉइंट दबाएंगे चार पॉइंट के हाथों में दबाने से माइग्रेन, सिर्दर्द, बीपी हाई रहता है अनिद्रा की प्रोब्लम है रात को कुछ लोगों को नीद अच्छी नहीं आती है प्रोब्लम है तो उसको चार पॉइंट हम दबा कर अपनी कोई भी माइग्रेन है शिटधर्द है रहता है अनिद्रा की प्रोब्लम है मन्च फिरचणापन रहता है और को ये सिटधा पॉइंट को दबाने से हमारा दुन आरुन इे उसलिए माइंड का स्वस्त हो जाता है स ये चार पॉइंट है, पहला है, हमारा अंगुठी के मिडल भाग में टोप पर, इसको हम दो मिनट प्रेस करते हैं, तो इसको हमारा पिचिटी ग्रेंड स्वस्त रहता है, हल्दी रहता है, जिसके माध्यम से हमारी पूरी बोडी उसी से चलती है, माइंड से, तो उस पर ये अच्छी है, ये बेनिफिशल है, यो पॉइंट, फिर अंगुठे के साइड में, नाखुन वल भाग है, इसको उंगली से और अंगुठे से ऐसे पकड़ते हैं, और ऐसे प्रेस करते हैं अंदर के खेज साइड में, तो ये पॉइंट भी हमारे मांड रिलेक्स करता है, फिर तीसरा पॉइंट है अंगूठे और उंगली के बीच में ये एक गड़ा है इसको हम अंगूठे से ऐसे प्रेस करते हैं तो इससे दो मिनट में कैसा भी सिर्दर्द हो वो रिलेक्स हो जाता है मन सांत हो जाता है पूरा जो नर्वस सिस्टम है माइन का वो सुस्थ हो जाता है इस पॉइंट को दबाने से अंगुठे से ऐसे दबा सकते हैं और जीमी है अपने पास तो अच्छे से और जबता आता है यह instrument है एक एको प्रेसर का जिमी बोलते हैं इसको तो इसको यहां से दबाने से दो मिनिट में हमारा सिरदर माईग्रेन आदी में रिलिफ मिलता है नींद अच्छी आती है मन एकागर हो जाता है मेमोरी पावर अच्छी रहती है माइंड रिलेक्स रहेगा तो मेमोरी पावर अच्छी रहेगी फिर जो रिंग फिंगर हमारी रिंग फिंगर के टॉप पर दबाते हैं ये साइनेस वाला पॉइंट तो ये पॉइंट चार हो गए हमारे मेमोरी पावर अच्छी रहेगी तो यह चार पॉइंट आप रोज प्रेस करें सिर में दर्द है माइग्रेन है कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं है तब भी इन चारो पॉइंटों को तो रोज दबाना चाहिए यदि आप एक से दो मिनट चार पॉइंट को दबा लेते हैं तो आपका पूरे दिन माइड अच्छा रहता है अच्छे से कारिय करता है और आप जीवन भर शोस्त रहेंगे क्योंकि हमारा पूरी बोड़ी जो चलती है हमारे माइड से चलती है यदि माइड रिलेक्स रहता है जिस मनुश्य का वो शोस्त रहता है निरोगी रहता है पांसिक रोग हैं, तनाव हैं, तो उसे के कारण आज कल बिमारियां उत्पन हो रही हैं, छोटे-छोटे को बच्चों को टैंसन है, इस्ट्रेस है, डिप्रेसन है, किस लिए, क्योंकि वो तनाव में जीते रहते हैं, तो ये चार पॉइंट बहुत महत्पूर्ण हैं, जिससे कि हम को ये सब सीजों से रिलीफ मिलेगा।